आपके घर में मनी प्लांट तो होगा ही। मनी प्लांट जिसके घर में होता है उसके घर में खुशियाँ ज़रूर होती है, लेकिन इसको लगाने का सही तरीका है, सही जगह है, तब बरकत ज़्यादा होती है। मनी प्लांट चूँकि धन की देवी लक्ष्मी से संबंध रखता है और ऐसा कहा जाता है, अक्सर लोग कहते हैं कि चुरा कर मनी प्लांट लगाने से ज़्यादा बरकत होता है। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है ये तो पता नहीं, लेकिन हाँ, अगर आपको ऐसा लगता है तो कर सकते हैं बेशक, लेकिन खरीद कर लगाने से ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि किसी का कर्ज आपके ऊपर नहीं रहेगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। जब भी मनी प्लांट अपने घर में लगाइए, घर के दक्षिण साइड, दक्षिण साइड या दक्षिण पूरब कोने के पास दक्षिण साइड से करके ही लगाइए। और घर में अगर आप मनी प्लांट मान लेते हैं आपने मिट्टी में नहीं लगाया है, गमले में आपने पानी में लगाया है किसी बोतल में डाल के, तो यकीन मानिए इसे आप अपने पूरब उत्तर के कोना में रख सकते हैं। बाकी जगह में जैसे कि घर के उत्तर पश्चिम इन दिशाओं में मनी प्लांट रखने से बचिए, क्योंकि यहाँ पर मनी प्लांट के रहने से धन आएगा नहीं बल्कि खर्चे ज़्यादा होंगे। तो जहाँ तक संभव हो मनी प्लांट को आग्नेय कोण में ही लगाइए तो ज़्यादा अच्छा है। जब मनी प्लांट लगाते हैं तो गमले को लाल रंग से पेंट कर दें, गमले को लाल रंग से पेंट कर दें या फिर मनी प्लांट के पौधे में लाल रंग के रिबन को बांध दें। और जब भी आप पौधे लगाइए मनी प्लांट का तो ध्यान रखिए कि पत्ते नीचे की ओर ना जाएं, ऊपर की ओर उठें। हमेशा ही उसका छटाई करते रहिए, जिससे कि लंबे लंबे पत्ते के इधर उधर ना हो। छोटे वाले जो मनी प्लांट के पत्ते होते हैं वो ज़्यादा शुभ होते हैं। जब मनी प्लांट का पौधा किसी पेड़ पर चढ़ने लगता है तो चूंकि परजीवी टाइप का चीज़ हो जाता है ना यहाँ पर, तो दूसरे पौधे की रस लेकर बड़े-बड़े पत्ते होने लगते हैं, तो ये पौधा घर में हानि करता है। तो ऐसे पौधों को तुरंत हटा दे। जो छोटे वाले पत्ते वाले पौधे होते हैं मनी प्लांट के, वही शुभ होते हैं। मनी प्लांट के पौधे के मिट्टी में थोड़ा सा अक्षत यानी चावल जरूर दबा दीजिएगा। एक तो ये कंपोस्ट भी हो जाएगा, दूसरा शुक्र और यानी देवगुरु बृहस्पति और माँ लक्ष्मी दोनों का मिलन होने से जीवन में धन ज़्यादा आएगा, खुशियाँ भी आएगी, सौभाग्य बढ़ेगा। तो छोटे-छोटे उपायों को करके जीवन में खुशियाँ पाई जा सकती है। मनी प्लांट है तो बहुत सिंपल, लेकिन छोटे से उपाय से आपकी लाइफ बदल सकती है। फिलहाल विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।